हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का स्पर्श के इस यूट्यूब चैनल में। करंट अफेयर्स के इस वीडियो सीरीज में आज हम छत्तीसगढ़ के परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों पर चर्चा करेंगे। इस वीडियो सीरीज में हम वीकली और monthly current affairs पर चर्चा करते हैं और प्रश्नों के माध्यम से इनकी व्याख्या भी करते हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य का पहला मछली घर कहां पर बनाया जाएगा? और हमारे विकल्प हैं कानन पेंडारी, जंगल सफारी, मैत्री बाग। दोस्तों यहाँ पे चौथा ऑप्शन भी क्या है, मैत्री बाग टाइप हो गया है, इसलिए आप इस प्रश्न का जवाब ऊपर के तीन विकल्पों के आधार पर ही देंगे। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब है जंगल सफारी। दोस्तों आप सभी को पता ही है कि एशिया का सबसे बड़ा मानव निर्मित जंगल सफारी कहां पर स्थित है, तो रायपुर जिले के नवा रायपुर अटल नगर में, और इसी स्थान पर छत्तीसगढ़ राज्य का पहला मछली घर बनाया जाएगा। इस मछली घर में विभिन्न प्रकार के मछलियों की प्रजातियों के साथ साथ अन्य समुद्री जीवों को भी रखे जाने की योजना बनाई गई है। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ राज्य के पहले मछली घर के लिए आप कौन सी स्थान को ध्यान में रखेंगे, तो नवा रायपुर का जंगल सफारी। हमारा दूसरा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ किसके सहयोग से कोदो कुटकी व रागी का प्रसंस्करण करेगा? और हमारे विकल्प हैं भारतीय मिलेट अनुसंधान संस्थान, राष्ट्रीय खाद्य अनुसंधान संस्थान, रिलायंस कंपनी या भारतीय हर्बल अनुसंधान संस्थान। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों भारतीय मिलेट अनुसंधान संस्थान। दोस्तों अगर आप रोजाना अखबार पढ़ते होंगे तो इस खबर को आपने अवश्य ही पढ़ा होगा कि छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ का भारतीय मिलेट अनुसंधान संस्थान के साथ एक नया समझौता हुआ है और इस समझौते से राज्य लघु वनोपज संघ को यह फायदा हुआ है कि अब राज्य लघु वनोपज संघ ऐसे खाद्य पदार्थों को विकसित करने में सक्षम है जिन्हें लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है या लंबे समय तक जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है, और ऐसे खाद्य पदार्थों को छत्तीसगढ़ के प्रतिष्ठित ब्रांड छत्तीसगढ़ हर्बल्स के तहत नागरिकों को विक्रय किया जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा तीसरा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य का पहला चाइल्ड केयर सेंटर कहां पर बनाया जा रहा है? और हमारे विकल्प हैं दुर्ग, रायपुर, बालोद या बेमेतरा। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों बालोद। दोस्तों ध्यान रहे कि रायपुर के आयुर्वेदिक कॉलेज में छत्तीसगढ़ का पहला चाइल्ड कोविड सेंटर बनाए जाने की योजना थी। ठीक है, और अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, पहला चाइल्ड केयर सेंटर। तो चाइल्ड केयर सेंटर के लिए आप बालोद जिले को ध्यान में रखेंगे और चाइल्ड कोविड केयर सेंटर की बात करेगा तब आपका जवाब क्या होगा, रायपुर का आयुर्वेदिक कॉलेज। क्लियर है। हमारा चौथा प्रश्न है, ट्रेसलेस तकनीक पर आधारित राज्य का पहला गोडाउन किस जिले में बनाया जाएगा? और हमारे विकल्प हैं रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग या सूरजपुर। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों सूरजपुर।
दोस्तों, ट्रेसलेस गोडाउन तकनीक एक बहुत ही आधुनिक तकनीक है जिसके माध्यम से अनाज भंडारण के समय जो भी नुकसान होता है उस नुकसान में कमी आती है और ऐसे जो आधुनिक तकनीक पर बनाए गए गोडाउन हैं उनमें अधिक अनाज भंडारण भी किया जा सकता है। तो छत्तीसगढ़ राज्य के पहले ट्रेसलेस गोडाउन के लिए आप सूरजपुर जिले को ध्यान में रखेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य का पहला गौठान कौन सा है जहां गोमूत्र से फिनाइल बनाया जा रहा है? और हमारे विकल्प हैं मोपका बिलासपुर, नवागांव दुर्ग। दोस्तों यहां पर रश्मि रायपुर लिखा हुआ है, इसे आप रसनी पढ़ लीजिए, रसनी रायपुर और धनसोली धमतरी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों बिलासपुर का मोपका गौठान। दोस्तों मोपका का गौठान प्रदेश का पहला ऐसा गांव गौठान है जहां गोमूत्र से गोबर और उत्पाद बनाने का कार्य प्रारंभ किया गया है, इसलिए हमने इसको क्या बोला कि प्रदेश का पहला गांव गौठान है। ठीक है, यहां पर क्या बनाया जा रहा है तो गोमूत्र से यहां पर फिनाइल बनाया जा रहा है और उसी प्रकार गोबर से गौ काष्ठ का निर्माण किया जा रहा है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा छठवां प्रश्न है, हाल ही में किसे छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? और हमारे विकल्प हैं थानेश्वर साहू, सियाराम साहू, राकेश वर्मा या श्वेतानाथ साहू। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों सियाराम साहू। तो आपको क्या याद रखना है कि सियाराम साहू जी वर्तमान अध्यक्ष थानेश्वर साहू की जगह लेंगे। ठीक है, इसके बारे में आपने न्यूज़पेपर में अवश्य ही पढ़ा होगा कि पिछले अध्यक्ष सियाराम साहू जी ही थे जिनका कार्यकाल पूर्ण होने से पहले ही थानेश्वर साहू जी को नया अध्यक्ष बना दिया गया था और इस मुद्दे को सियाराम साहू जी ने न्यायालय में चुनौती दी थी और वे हाल ही में इस केस को जीत गए हैं। तो सियाराम साहू जी फिर से क्या बनेंगे? राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के नए अध्यक्ष बनेंगे। और इसी प्रकार अखबारों से जुड़ी हुई खबरों से बने रहने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अवश्य ही ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारा सातवां प्रश्न है, हाल ही में राज्य में चर्चा में रहा नंगत पीला अभियान के संबंध में सही कथन है। और हमारे विकल्प हैं, यह अभियान मलेरिया मुक्ति के लिए चलाया जा रहा अभियान है, यह बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए चलाया जा रहा अभियान है, महिला स्व सहायता समूह को कम ब्याज दर पर दी जाने वाली ऋण राशि अभियान है, या अंत्योदय परिवार के अनाज वितरण कार्यक्रम है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों कि यह नंगत पीला अभियान बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए चलाया जा रहा एक अभियान है। ठीक है, और ऐसे अभियानों के कारण छत्तीसगढ़ में कुपोषण की दर में लगातार कमी आ रही है, तो आप इस नंगत पीला अभियान को अवश्य ही ध्यान में रखिएगा। जैसा कि हमने अभी चर्चा किया कि बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए यह अभियान प्रारंभ किया गया है, तो कहां प्रारंभ किया गया है? कोंडागांव जिले में। और इस अभियान के कारण इस जिले के बयालीस दशमलव नौ पांच प्रतिशत बच्चों को कुपोषण से मुक्त किया गया है। आज का हमारा आठवां प्रश्न है, राज्य में मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन अभियान कब से प्रारंभ किया गया? और हमारे विकल्प हैं 1 जून, 2 जून, 3 जून या 6 जून। इस प्रश्न का सही जवाब है दोस्तों 6 जून।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मुख्यमंत्री vriksharopanprotsahanyojna 6 जून 2021 को मनाया गया। बहुत से अभ्यर्थी इस बात को 1 जून 2021 सोच रहे होंगे, ठीक है, लेकिन आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री vriksharopanprotsahanyojna 1 जून 2021 से प्रारंभ होने वाला था, लेकिन अपरिहार्य कारणों से इसे कुछ दिनों बाद 6 जून को शुरू किया गया, ठीक है। और इस योजना में क्या प्रावधान है कि इस योजना के तहत जो भी किसान खरीफ वर्ष 2020 में लिए गए धान की फसल के बदले अपने खेतों में वृक्षारोपण करते हैं तो उन्हें आगामी 3 वर्षों तक 10,000 रुपए प्रति एकड़ प्रति वर्ष प्रोत्साहन राशि दिया जाएगा। तो कुछ इस प्रकार का प्रावधान मुख्यमंत्री vriksharopanprotsahanyojna में किया गया है, जिसकी शुरुआत कब हुई तो 6 जून 2021 को। तो यह तथ्य अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगामी परीक्षाओं के लिए, इस तथ्य को आप अवश्य ही ध्यान में रखेंगे। दोस्तों तो यहाँ पर हमारा ये वीडियो जिसमें हम जून माह के दूसरे सप्ताह के करंट अफेयर्स के बारे में चर्चा कर रहे थे समाप्त होता है। जल्द मिलेंगे आपसे अगले सप्ताह के करंट अफेयर्स के साथ। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।